हेलो दोस्तों, Saabu ki kitchen cooking channel में आपका स्वागत है। तो यहाँ पर ले लिए हैं मैंने उबले हुए दो आलू और इनको अच्छे से पहले हम छील लेते हैं दोनों आलूओं को। और इधर मैंने 100 ग्राम दाल ली है वज़न में और इसको मैंने तीन से चार घंटे भिगोया था। मेरे पास धोवा दाल नहीं थी तो ये हरे छिलके वाली थी जिसका मैंने छिलका उतार दिया है और अच्छे से भीग चुकी है ये। ये वाली रेसिपी क्या बहुत ही टेस्टी लगती है, हेल्दी होती है, यम्मी बनती है, बच्चे और बड़े सभी पसंद करते हैं। तो अब क्या करेंगे, सबसे पहले हम दाल को मिक्सी के जार में डालेंगे और इसमें हमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि अगर हम दाल में पानी डाल देंगे थोड़ा सा भी तो क्या होगा, ये बहुत ही एकदम ढीली सी हो जाएगी, यानी पतली हो जाएगी बिल्कुल। तो अब इसमें हम ज़्यादा कुछ नहीं डालेंगे, सबसे पहले डालेंगे हम दस बारह कलियाँ लहसुन की और दो बड़ी हरी मिर्चें ले ली हैं मैंने यहाँ। अगर तीखा कम खाना पसंद करें तो कम मिर्ची डाल लीजिएगा, वैसे तीखी वाली है नहीं इसलिए मैंने बड़ी बड़ी दो मिर्ची ले ली हैं। तो अब इन्हें हम पीस लेते हैं। आलू अभी हमने बिल्कुल नहीं डाला है, आप देख पा रहे हैं। तो पहले हम दाल को पीस लेंगे। अगर दाल और आलू एक साथ डाल देंगे तो वो अच्छे से पिस नहीं पाएंगे, यानी वैसे हो जाते हैं ना एकदम चिकने चिकने से, तो उस तरह से ये हमें नहीं करने हैं। एकदम इसका बढ़िया सा हमें बैटर बनाना है। तो आलूओं को हम पहले मिक्स ए, दाल को एक बार पीस लेंगे, फिर उसमें हम आलू डाल के अच्छे से पीसेंगे। छोटे-छोटे पीस काट लीजिएगा ताकि पीसने में आसानी हो जाए। तो देखिए भाई, मैंने यहाँ पर पीस लिया है दोनों चीज़ों को, अब मिक्स कर लिया है। मैं इसका टेक्सचर आपको दिखा रही हूँ, बहुत ही स्मूथली हो गया है, बड़ा ही प्यारा है, एकदम सॉफ्ट सा आप देख पा रहे हैं। जबकि हमने इसमें पानी बिल्कुल नहीं डाला है। सोचो अगर हम इसमें पानी डाल देते थोड़ा सा भी तो बहुत ही पतली हो जाती, जो कि हमारी रेसिपी के लिए अच्छी नहीं होती। तो चलिए अब इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो मैं यहाँ पर दाल का जो हमने ये बैटर बनाया है पीस कर, इसको हम निकाल लेते हैं। आप देख पा रहे हैं बिल्कुल एकदम ऐसी हो जानी चाहिए महीन मैदा की तरह जिस टाइम हम इसे पीसें। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे। चिली फ्लेक्स से क्या इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और नमक डालेंगे जैसे कि मैं बताती हूँ स्वाद अनुसार। और यहाँ पर ले लिया है मैंने पिंच भर, आप देख पा रहे हैं ना, बहुत ही थोड़ा सा बेकिंग सोडा, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, बहुत थोड़ा सा ही हमें ये लेना है। अब इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। अगर घर पे रिश्तेदार आ जाएं तो आप उसको, उनको भी बनाकर खिला सकते हैं। और एक ही डायरेक्शन में इसे हम घुमाते जाएंगे, यानी अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे जब तक इसमें हल्की सी हवा न भर जाए। तो देखिए आप देख पा रहे हैं इस तरीके से मैं मिला रही हूँ। आप हाथ से भी मिला सकते हैं, बट मैंने यहाँ इसको चम्मच से ही मिला लिया। तो चलिए, मैंने ऑयल गर्म होने पहले ही रख दिया था एक कढ़ाई में। तो चलिए फटाफट से हम तोड़ लेते हैं इसके छोटे-छोटे बाउल से पकौड़े। यानी ज़्यादा टेक्सचर नहीं लेना है आपको, मतलब थोड़ा-थोड़ा बैटर लेकर और हल्के-हल्के हाथों से अपनी हाथ की सेफ्टी के साथ इन्हें धीरे-धीरे डालते जाइए जितना आपकी कढ़ाई में स्पेस हो। और जैसे-जैसे फूलते जाएँगे, ऊपर आते जाएँगे। आप देख पा रहे हैं, जैसे ही डालती हूँ तुरंत ऊपर आ जाता है। तेल का जो हमें टेम्परेचर है वो नॉर्मल ही रखना है, हाई नहीं करना है ज़्यादा। तो जैसे जैसे ये एक साइड से सिकते सिक हो जाएँ, यानी ब्राउन ब्राउन से हो जाएँ, येलो येलो से, ऐसे ही आपको इनको पलटते जाना है। बहुत ही अच्छे लगते हैं, इतने अच्छे लगते हैं। आप एक बार बनाओगे ना, आपका मन इनको बनाने के लिए बार बार करेगा। ऊपर से एकदम क्रंची और अंदर से इतने सॉफ्टली कि बच्चे तो ऐसे ही उठा उठा के खा जाएँगे। न चटनी की ज़रूरत है, न किसी सॉस की ज़रूरत, ऐसे ही खा लेते हैं। और बच्चे और बड़े, और ये नाश्ता सभी के लिए बढ़िया है और बच्चे भी खा लेते हैं और बड़े तो बड़े ही प्यार से खाते हैं। और अचानक से रिश्तेदार आ जाए तो उनको भी आप इस नाश्ते को ट्राई करा सकते हैं। बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं। पिकनिक पर जाएँ आप, कहीं भी घूमने जाएँ तो ये नाश्ता आप बनाकर ले जा सकते हैं। मैंने यहाँ सॉस के साथ सर्व किया है। आप चाहे तो मेयोनी के साथ खाइए या फिर हरी चटनी के साथ खाइए या फिर चाय कॉफ़ी के साथ खाइए, जिसके भी साथ खाना पसंद करें आप खा सकते हैं। बिल्कुल मुँह में जाते ही घुल जाता है नाश्ता, एकदम मेल्ट हो जाता है बढ़िया तरीके से। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ कि कैसे बने हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। यम्मी बने हैं। Thank you.